वागुडिया तालुका के आमोदर घाओं में रहते वैसे पती के नाजायज रिष्टे से तंग आकर पतनी द्वारा अपने माईके में गले में फंदा लगा कर आत्मत्या करने की किस से अंतरगत आखिरकार पीडित परिवार द्वारा पती के खिलाफ पुलिस शिकायत गले में फंदा लगा कर आत्मत्या की गई शादी के महेज दो ही महिने में पती के नाजायज रिष्टे से तंग आकर परनीता वैसी कैलास बें द्वारा पती वैसे हेमंत बुद्धी सागर चावडा के खिलाफ कई बार इस बारे में अपने माईके में शिकायत की गई थी लेकिन बावजुद पती सुधरने का नाम नहीं लेते हुए आखिरकार पुत्री वैसी कैलास बें ने अपने माईके में आकर गर के परिवार के लोगों की गैर मौजुद्धी में गले में फंदा लगा कर आत्मत्या करते हुए स्थानिक विस्तार में हलचल मची थी जहां पतने के मुताबिक कैलास का उसका पती हेमंत कुमार किसी अन्य महिला के साथ उसका नाजायस रिष्टा था जहां वो हर रोज रात को वीडियो कॉलिंग करने के साथ पतने को मानसिक और सारीक अत्याचार गुजारता था बार बार उस पर सारीक अत्याचार गुजारने से तंग आकर आखिरकार कैलास बिन अपने माईके में रहने चली आई थी और बाद 24 मार्च को दोपेर के वक्त अपने घर के फिछले हिस्से में गले में फंदा लगा कर आत्मत्या की गई जिस अंतरगत पेडित परिवार द्वारा पती वैसे हेमंत बुद्धि सागर चावडा और ससुर बुद्धि सागर चावडा के खिलाफ पुलिस थाने में शिकायत दर्च करवाई गे थी पते बपुरे वार बान ना करिया किया है पने यहां जोड़े कूई पूरा बान आता है लिए हमें शिकाय करिया है पूरावा रेकोडिंग साते यह पचीश तारीके तुरावा वाद करी अन्य पट्रीश टारीके अमें 12 वागे थी फ़ड़ाव बड़ू पोलिस टेसन काया पोलिसे कामगीरी करी रेकोडिंग सामड़ी अन्य पचीश कीदू के वादों यह पड़ाई नकाओ यह अपने कामगीरी ती संतोज नथी ना कामकिरी ती जरापन संतोज नथी मेटर में हुचे सायब क्यमें आरोपी ना ब्ये नाम लखायला आता अन्य पड़ाई ना ब्ये ना ब्ये ना ब्ये तरन वकाद अंदर जाओ नो प्रहतना करयो तो मने सायब अंदर जाओ आना दी दो